और हात्रस से बड़ी कबर है, हादसे में मनेवालों की संख्या 17 हो गई है रोड़ वेस बस और पेकप की जोरदा टकर हुई बढ़ सकती है मनतिकों की संख्या गाये लोगों को अस्पिताल पहुचाया गया है हात्रस में आगरा अलीगर नैशनल हाईवे पार पेकप और अलीगर डिपो की रोड़ वेस बस की जोरदा टकर हुई हादसे में 17 लोगों की मौत हो गई है, वहीं 12 से ज़ादा लोग जख्मी हुए है मनेवालों में 4 बच्चे, 4 महिलाएं और 7 पुरुष शामिल है और वहीं मुक्यमंतरी योगी आदेतनाथ ने हात्रस में हुए सड़काथ से पर संग्यान लिया है मुक्यमंतरी ने मुक्यमंतरी ने मुक्यमंतरी योगी आदेतनाथ ने घायलों को ततकाल अस्पदाल पहुँचा कर जिलापरशासन के अधिकारियों को उनके समचेत उप्चार के निर्देश दिये और इसके साथी घायलों के शीगर स्वस्थ होने की भी कामना की है सीम योगी ने जिला प्रिशासन के अधिकारियों को मौकी पर पहुच कर राहत कारे में तेजी लाने के नर्देश दिये तो सोशल साइट एक्स की तरफ से उन्होंने पोस्ट भी किया है गायलों को जल्द स्वासला प्रदान करें और वहीं पियम मोदी ने भी हादसे पर दुख जाहिर किया हात्रस की घटना बहुत ही पीड़ा दायक है पीड़ित परिवारों के प्रती मेरी समवेदना ईश्वर कठिन वक्त में उन्हें संबल दे गायलों के जल्द ठीक होने की कामना राज्ज सरकार हर संभब मदद कर रही है तो प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने भी हादसे पर दुख जाहिर किया है पीड़ित परिवारों के प्रती मेरी समवेदना है इश्वर कठिन समय में उन्हें समबल दे गायलों के जल्द ठीक होने की कामना और वहीं राश्पती द्रौपदी मुर्मू ने भी दुख जाहिर किया है हत्परस की घटना से दुख हुआ यह का गया है राश्पती की तरफ से श्योग संतप परिवारों के प्रती मेरी समवेदना गायल लोगों के जल्द ठीक होने की कामना